शार जी मेरा नाम एमीनू बताने जारे हूँ शनी जैन्ती पर बन रहे हैं बड़े अच्छे योग करे राशी अनुसार ये उपाएं जेश्ट मास्किया मवस्या पर शनी जैन्ती का पर्व मनाया जाता है इस बार ये पर्व 25 मई गुरुवार को है इस बार शनी जैन्ती पर मंगला दित्त सहीत कई योगों का सहयोग बन रहे है जो शनी की साड़े साती वड़या से प्रवावित रोगों के लिए विशेश लाबकारी रहेगा बनेंगे इतने सारे सूब सायोग शनी जैन्ती पर घ्रै गोचर के नुसार मंगलादित सहीत ब्रस्पती का दवम पंचम शनी का शष्टा शडाशक वा गुरु शुक्र के समसप तक योग बन रहे हैं जो यू तो सभी बाराशी के लिए फलदाई हैं लेकिन इन योगों में शनी की साड़े साती ये वा धाया वाले जातक शनी की विशेश किरपा पाएंगे योगी गुरुवार को कृतिका नशत्र में शनी जैन्ती का होना शास्त्रों में परवाव शील वा समस्त प्रकार के शुफ फल प्रदान करने वाली बताया है इन राश्यों पर शनी का प्रभाव ब्रशब धैया, कन्या धैया, ब्रशिक साड़े साती, धनू साड़े साती, मकर साड़े साती शनी देव को नीले रंग बहुत पसंद है, फुजड़ाईये उन्हें मेश राशी सुन्दर कान या हनुमान चलीसा का पार्ट करें जो मेश राशी के जातक हैं, वो चाते हैं कि हमें सनी की किरपा प्राप्थ हो, तो वो सुन्दर कांड का पार्ट करें ब्रशब राशी शनी अश्टोतर शत नमावली का पार्ट करें मिथुन राशी शनी देव को काली उरद की दाल चड़ाएं तो शनी मंदिर में जाएं और आप उन्हें काली उरद की दाल चड़ाएं, उन्हें आप परजिता के फूल चड़ाएं, करक राशी राजा दश्रत करत शनी सोस्र का पार्ट करें, तो आपको ज्यादा लाप प्राप्त होगा सिंग राशी किसी मंगलवार हनुमान जी को चूला चड़ाएं, आप मंगलवार को हनुमान जी को चूला चड़ाएं कन्या राशी शनी देव के बीज मंतरों का जाप करें, जैसे ओम शम शनिच्च्राय नमा तो इस तरह से आप शनी की करपा प्राप कर सकते हैं, तुला राशी शनी देव का विशेक सर्सों के तेल से करें, तो तुला राशी वाले शनी देव का जो करें सर्सों के तेल को जोट लगाएं जाके गवरा जोत मिट्टी के दीवले होते हैं उसमें आप तेल डालके और जोत लगाया यह मखर राशी शनीदेव के बैदिक मंतरों का जाब करें जो भी बैदिक मंतर है शनीदेव के उनका जाब करें आप सब बकुमराशी जोतिशी से सला कर नीना ब्रतन पहने आप जोतिशी से सला कर ले और नीना ब्रतन पहन ले मीन राशी कुछ रोगयों की यह सा संबब मदद करें धन्यवाद मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे